नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले एक नजर हेडलाइंस पर। बिहार में नहीं थम रहा है कोरोना का कहर, आज फिर एक दिन के नए केस का बना रिकॉर्ड। 68 मौत के साथ लगातार तीसरे दिन 12,000 प्लस मरीज। बिहार में कोरोना संकट के बीच भयंकर गर्मी की मार, अधिकतर भागों में पारा 40 डिग्री के पार। लॉकडाउन का डर, दूसरे राज्यों में रह रहे बिहारी श्रमिक ना ले टेंशन, हर परेशानी दूर करने के लिए नीतीश सरकार ने किया खास काम। कोरोना संकट के बीच राहत की खबर, बिहार के 9 करोड़ लोगों को मई और जून माह का मुफ्त में मिलेगा राशन। रोज बिहार के 10 प्रमुख बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक प्यारा लाइक अपने तरफ से जरूर कर दें। बिहार में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ने के साथ ही गंभीर कोरोना मरीजों की संख्या भी बढ़ गई है। सरकारी आंकड़े भयावह होते जा रहे हैं। हर रोज नए मामले और मौत की संख्या बढ़ रही है। रविवार को भी राज्य में 12,795 नए संक्रमित मिले, जो अब तक की सबसे अधिक संख्या है। यह लगातार तीसरा दिन है जब प्रदेश में 12,000 से अधिक नए केस मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रविवार को 68 लोगों की मौत कोरोना संक्रमण के कारण दर्ज की गई है। वहीं 98,763 सैंपलों की जांच की गई। 20 अप्रैल के बाद पहली बार जब जांच 1 लाख से कम हुई। इस तरह राज्य में संक्रमण दर बढ़कर 12.95% तक पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार patna में सबसे अधिक 1848, गया में 1340, भागलपुर में 681, औरंगाबाद में 682, बेगूसराय में 525 और samastipur में 438 नए कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जबकि अन्य जिलों में नए संक्रमितों की संख्या इससे कम थी। बिहार में कोरोना संकट के बीच भयंकर गर्मी की दोहरी मार पड़ रही है। बिहार में अगले 48 घंटे में भी दिन का तापमान सामान्य से अधिक बना रहेगा। बिहार का उच्चतम पारा अप्रैल का रिकॉर्ड तोड़ सकता है। प्रदेश में अभी पछिया हवा बह रही है, जिससे राहत के आसार अभी नहीं है। रविवार को बक्सर राज्य सर्वाधिक गर्म स्थान रहा। यहां पारा 43.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। शेष प्रदेश में औसत तापमान 39 से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। आज से दक्षिणी बिहार में तेज आंधी चलने के आसार हैं। हालांकि बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती स्थिति बन रही है। अगर उसका असर हुआ तो 48 घंटे बाद एक बार फिर प्रदेश में पुरवैया हवा चल सकती है। इससे तापमान नीचे जा सकता है। देश के लगभग हर राज्य में कोरोना वायरस का फैलाव दोबारा होते ही प्रवासी बिहारी श्रमिकों की परेशानी दोबारा से बढ़ गई है। मुख्यमंत्री की अपील के बाद विभिन्न राज्यों से श्रमिक घर लौट रहे हैं, लेकिन अब भी लाखों श्रमिक दूसरे राज्यों में हैं। ऐसे श्रमिकों की परेशानियों को जानने और उसे दूर करने के लिए श्रम विभाग के अधिकारी अभी निबंधित श्रमिकों को फोन करेंगे, ताकि जो घर लौट आए हैं उन्हें हर संभव सहायता करते हुए रोजगार से जोड़ा जा सके।
या तो जो बाहर अब भी हैं उनकी परेशानियों को दूर किया जा सके। दिल्ली में स्थानिक आयुक्त संबंधित मोहल्ला में छानबीन कर रहे हैं। कुछ लोगों के दिल्ली में होने की जानकारी मिलने पर बिहार सरकार उन लोगों के खान पान की व्यवस्था कर रही है जो अपने घरों वापस लौटना चाहते हैं। अधिकारी उनकी मदद कर रहे हैं। दिल्ली एवं दूसरे राज्यों में रहने वाले अधिकतर श्रमिकों को दोबारा लॉकडाउन का खतरा भी सता रहा है। इस कारण से भी वह परेशान है। बिहार सरकार ने स्पष्ट रूप से आदेश दिया है कि किसी भी परिस्थिति में प्रवासी बिहारी को कोई परेशानी न हो, इसके लिए खास इंतजाम किया गया है। कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत बिहार के 9 करोड़ लोगों को केंद्र अगले 2 माह तक मुफ्त में राशन देगी। प्रति व्यक्ति राशन 5 किलोग्राम राशन दिया जाएगा। इसमें 2 किलोग्राम गेहूं और 3 किलोग्राम चावल दिया जाना है। सबसे अहम बात यह है कि इस योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत प्रति माह दिए जाने वाले राशन का अतिरिक्त होगा। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक राज्य खाद्य उपभोक्ता संरक्षण विभाग के FCI ने इसकी तैयारी कर ली है। बिहार में कुल राशन कार्ड की संख्या 1.74 करोड़ से अधिक है। प्रति राशन कार्ड न्यूनतम 5 लाभार्थियों की संख्या के हिसाब से राज्य में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत करीब 9 करोड़ से अधिक लाभार्थी हैं। इनके लिए प्रति लाभार्थी 2 किलोग्राम गेहूं और 3 किलोग्राम चावल के हिसाब से राज्य के लिए 2.76 लाख मीट्रिक टन और 2 किलोग्राम प्रति लाभार्थी के हिसाब से 1.74 लाख मीट्रिक टन गेहूं आवंटित किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि 2020 के लॉकडाउन के दौरान केंद्र से राज्य के राशन कार्ड धारकों के लिए 8 माह तक 5 किलोग्राम के मान से मुफ्त राशन दिया गया था। उस समय भी फ्री दिया गया राशन परंपरागत न्यूनतम मूल्य पर दिए जाने वाले राशन के अतिरिक्त था। दरअसल केंद्रीय खाद्य विभाग ने कोविड की दूसरी वेव की भयंकरता को देखते हुए कमजोर आय के वर्ग के लिए यह अतिरिक्त राहत दी है। बिहार के हर जिले में नियुक्त होंगे डॉक्टर व paramedical staff, walk in interview प्रक्रिया से होगा चयन। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य में चिकित्सकों एवं पैरामेडिकल स्टाफ के रिक्त पदों की नियमित नियुक्ति की प्रक्रिया को तेजी से पूरा करने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वॉक इन इंटरव्यू प्रक्रिया के माध्यम से हर जिले में आवश्यकता अनुसार चिकित्सकों एवं पैरामेडिकल स्टाफ के खाली पदों पर अस्थायी नियुक्ति की जाए। गौरतलब है कि शनिवार को मुख्यमंत्री के निर्देश पर एक उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की गई थी। इसमें यह निर्णय लिया गया है कि चिकित्सकों एवं पैरामेडिकल स्टाफ के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शीघ्र पूर्ण की जाएगी। बैठक में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार के अलावा स्वास्थ्य विभाग सह आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत, बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अध्यक्ष अजय कुमार चौधरी एवं राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार सहित संबंधित अधिकारी उपस्थित थे।
बिहार पंचायत चुनाव टलने से विधान परिषद में होगा भाजपा को बड़ा नुकसान, जाने कितनी रह जाएगी सदस्यों की संख्या। बिहार में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए अब बिहार में पंचायत चुनाव को टलने के आसार अधिक हो गए हैं। कोरोना के चलते अगर बिहार में पंचायत चुनाव समय पर नहीं हुआ तो बिहार विधान परिषद की सूरत भी बदल जाएगी। इसका सबसे अधिक असर सत्ताधारी दल को ही होने वाला है। दरअसल 2 महीने के बाद विधान परिषद में भाजपा की सदस्य संख्या आधी हो जाएगी, जबकि राजद के ऊपर इसका असर नहीं पड़ने वाला है। दरअसल 2015 के चुनाव में सबसे अधिक 11 सीटें भाजपा के ही खाते में आई थी। निर्दलीय अशोक कुमार अग्रवाल और लोजपा की नूतन सिंह भी भाजपा में शामिल हो गई। अगर चुनाव समय पर नहीं हुए तो विधान परिषद में भाजपा की सीटें 26 से घटकर 14 पर आ जाएंगी। वहीं स्थानीय क्षेत्र से दरभंगा से जीते सुनील कुमार सिंह का निधन हो गया था, जो भाजपा के ही एमएलसी थे। पंचायत चुनाव टलने का असर राजद पर बहुत अधिक नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि स्थानीय क्षेत्र प्राधिकार से जीते उसके 4 से 3 सदस्य पहले से ही दल बदलकर जदयू में शामिल हो गए हैं। वहीं लोजपा के टिकट से जीत दर्ज की नूतन सिंह भाजपा में शामिल हो गई है। बता दें कि स्थानीय प्राधिकार से विधान परिषद में कुल 24 सदस्य चुने जाते हैं। हर 2 साल पर 8 सदस्यों का निर्वाचन होता है। 2009 और 2015 में सभी सीटें एक साथ भरी गई थी। 2021 में किस तरह से ये सीटें भरी जाएंगी, ये अभी तक तय नहीं हुआ है। राजद के लिए बुरी खबर, लालू यादव की रिहाई पर फंसा पेंच, कोरोना ने रोका रास्ता। इस वक्त की बड़ी खबर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई आ रही है। राजद नेताओं और पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए यह बुरी खबर है। दरअसल राजद सुप्रीमो लालू यादव की रिहाई पर फिलहाल ब्रेक लग सकता है। लालू यादव की रिहाई के लिए कोरोना संक्रमण विलेन बनकर सामने आया है। ऐसे में पार्टी से जुड़े लोगों को लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। कोरोना महामारी से देश भर में कोहराम मचा है। झारखंड में हालात अच्छे नहीं है। यहाँ भी कोरोना बेकाबू हो गया है। प्रतिदिन हजारों नए मामले सामने आ रहे हैं, जबकि दर्जनों लोगों की मौत कोविड की वजह से हो रही है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए झारखंड स्टेट बार काउंसिल ने 25 अप्रैल तक न्यायिक कार्यों पर रोक लगा रखा है। अब बैठक के बाद ही आगे का फैसला लिया जाएगा। ऐसे में अब राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की जमानत पर पेच फंस गया है। गौरतलब हो कि दिल्ली एम्स में इलाज करा रहे बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के वकील प्रभात कुमार ने इससे पहले कहा था कि लालू प्रसाद यादव की रिहाई के लिए अब आने वाले रविवार तक इंतजार करना होगा, क्योंकि झारखंड बार काउंसिलिंग ने फैसला लिया है कि अगले रविवार 25 अप्रैल तक कोर्ट में किसी तरह के कार्य में एडवोकेट हिस्सा नहीं लेंगे। अगर कल सोमवार यानी कि 26 अप्रैल से काम शुरू होगा तो लालू यादव की रिहाई के लिए बेल बॉन्ड भरा जाएगा और ऐसा नहीं होता है तो राजद नेताओं और पार्टी के कार्यकर्ताओं को अभी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। पीएम केयर्स फंड से देश के सभी जिलों में लगाए जाएंगे ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट, केंद्र सरकार ने किया बड़ा ऐलान। देश भर में ऑक्सीजन की किल्लत के मामले सामने आने के बाद केंद्र सरकार अब हरकत में आ गई है। केंद्र सरकार ने पीएम केयर्स फंड से राज्यों के विशेष मदद देने का फैसला किया है। अब इस फंड से प्रभावित राज्यों में प्रेशर स्विंग वाले 551 ऑक्सीजन जनरेटर प्लांट की स्थापना की जाएगी, जिससे कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन सप्लाई मिलने में आसानी हो सकेगी। इस फैसले का ऐलान करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि इन प्लांट्स को जल्द से जल्द शुरू कराया जाएगा। इन ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट से जिले के अस्पताल में ऑक्सीजन की अबाध आपूर्ति सुनिश्चित की जा सकेगी। पीएम केयर्स फंड की ओर से इन ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स की स्थापना के लिए धनराशि आवंटित करने को सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है। जानकारी के मुताबिक ये खास ऑक्सीजन प्लांट राज्यों के जिलों में विशेष चिन्हित सरकारी अस्पतालों में लगाए जाएंगे। इन प्लांट्स के लिए खरीद का काम केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से किया जाएगा। इन 551 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट की स्थापना के पीछे पब्लिक हेल्थ सिस्टम को मजबूत करना और यह सुनिश्चित करना के मुख्य उद्देश्य है कि अस्पतालों के पास ऑक्सीजन जनरेट करने की सुविधा हो। शिक्षा विभाग से जुड़ी अच्छी खबर, राज्य के अंगीभूत कॉलेजों में होगी प्रधानाचार्यों की नियुक्ति। कोरोना काल में शिक्षा विभाग से जुड़ी एक अच्छी खबर सामने आई है। राज्य के पारंपरिक विश्वविद्यालयों से जुड़े अंगीभूत महाविद्यालयों में प्रधानाध्यापकों के खाली पड़े पदों पर बहाली होगी। पारंपरिक विश्वविद्यालयों के तहत करीब 260 अंगीभूत महाविद्यालय हैं। जानकारी के मुताबिक इनमें से करीब 90 में नियमित प्रधानाध्यापक कार्यरत हैं। शेष तकरीबन 170 कॉलेजों में प्रधानाध्यापकों के पद खाली हैं। ऐसे कॉलेज प्रभारी प्रधानाध्यापक के सहारे चल रहे हैं। विदित हो कि राज्य के विश्वविद्यालयों से अंगीभूत महाविद्यालय के प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति का अधिकार छिन गया है। शिक्षकों की तरह ही अब बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग से प्रधानाध्यापकों की भी बहाली होगी। इसके लिए बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग अधिनियम 2017 के प्रावधानों में संशोधन किया गया है। यह संशोधन बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग अधिनियम 2021 के माध्यम से किया गया है। राज्य मंत्रिमंडल, बिहार विधानमंडल और राज्यपाल सह कुलाधिपति के मुहरके के बाद सरकार ने इससे संबंधित गजट भी प्रकाशित किया था। इसके साथ ही यह संशोधित अधिनियम लागू भी हो चुका है। शिक्षक संघ ने सरकार से लगाई गुहार, कोरोना से 3 दर्जन शिक्षक मर चुके हैं, 33% अटेंडेंस से मुक्त कर दीजिए। बिहार में कोरोना के कहर से तकरीबन 3 दर्जन शिक्षकों के मौत के बाद माध्यमिक शिक्षक संघ ने सरकार से गुहार लगाई है कि शिक्षक संघ ने कहा है कि बिहार में बच्चे नहीं आ रहे हैं, फिर भी शिक्षकों को क्यों बुला रहे हैं, उनकी जान आफत में है, उन्हें 33% उपस्थिति की बाध्यता से मुक्त कर दीजिए। दरअसल बिहार सरकार ने कोरोना को देखते हुए सरकारी स्कूलों में हर रोज 33% शिक्षकों को आने को कहा है। बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव केदारनाथ पांडे ने बिहार के शिक्षा मंत्री को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ने ये आशंका जताई है कि अगले 3 सप्ताह यानी 15 मई तक कोरोना का कहर और तेज होगा। सरकार ने लोगों से कहा है कि वे अपने घरों में ही रहें, बहुत जरूरी होने पर ही बाहर निकले। लेकिन सरकार ने ही निर्देश जारी किया है कि स्कूलों में 33% शिक्षकों की उपस्थिति अनिवार्य होगी। सरकार अपने इस आदेश से ही शिक्षकों को मुक्त कर दे। केदारनाथ पांडे ने अपने पत्र में कहा है कि बिहार के सरकारी स्कूलों में कम से कम 15% ऐसे शिक्षक कार्यरत हैं जिनका घर स्कूल से 100 से 150 किलोमीटर दूर पर है। घर दूर होने के कारण वे स्कूल वाले गांव या पड़ोस के गांव में रहते हैं। कोरोना फैलने के बाद कई गांवों में बाहर के लोगों को रहने और घुसने नहीं दिया जा रहा है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।